नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल हैशटैग भारत न्यूज में। हैशटैग भारत न्यूज चैनल एक ऐसा माध्यम है जिसके जरिए आप देश दुनिया के हर एक क्षेत्र की रोचक, मनोरंजक और दिलचस्प जानकारियों को देख और सुन सकते हैं। अगर आप ऐसी जानकारियों में रुचि रखते हो तो आज ही हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। हैशटैग भारत न्यूज़ का हर एक वीडियो आपके आपके परिवार के हर सदस्य और आपके आसपास के लोगों के लिए बेहद ही लाभप्रद और रोचक जानकारियां लेकर आया है। तो आइए शुरू करते हैं आज एक अलग ही रोचक और लाभप्रद जानकारियों से जुड़ी हुई वीडियो से। आज हम आपको एक ऐसे चमत्कार की बात बताने जा रहे हैं जिसे सुनकर आप भी चौंक जाएंगे। ये कोई कल्पना नहीं बल्कि हकीकत है। वीडियो काफी दिलचस्प है जिसे देखकर आप भी कहेंगे कि क्या ऐसा संभव है। इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, आज हम आपको एक चमत्कार दिखाने लेकर चल रहे हैं हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में मौजूद है बिजली महादेव का मंदिर। आप भी सोच रहे होंगे कि भला ये कौन सा नाम हुआ बिजली महादेव। दोस्तों, इस नाम में ही बड़ा चमत्कार छुपा है। इस मंदिर के साथ जुड़ा है ये बड़ा चमत्कार। कहा यह जाता है कि इस मंदिर पर हर 12 साल में एक बार आकाशीय बिजली गिरती है और इस आकाशीय बिजली की वजह से मंदिर का शिवलिंग कई भागों में खंडित हो चुका है। लेकिन चमत्कार तो ये है कि यहाँ इस मंदिर के पुजारी इस शिवलिंग को नमक, मक्खन और सत्तू के साथ बने लेप से जोड़ देते हैं और शिवलिंग अगले 12 साल तक इसी रूप में बरकरार रहता है। इस चमत्कार को देखकर लोग दांतों तले उंगलियां दबाने पर मजबूर हो जाते हैं। यहाँ के पुजारी इसे महादेव का चमत्कार बताते हैं। खंडित टुकड़े फिर से आपस में जुड़कर शिवलिंग का आकार ले लेते हैं। इस मंदिर की महत्ता की वजह यह भी है कि लोग दूर-दूर से बिजली महादेव का दर्शन करने आते हैं और हर साल आते हैं। यहाँ की महिमा अपरंपार है। वैसे दोस्तों, आपको इस मंदिर का थोड़ा इतिहास भी हम बता देते हैं। कहते हैं कि बिजली महादेव मंदिर का निर्माण कुलंत नाम के दानव को मारने के बाद हुआ। दानव कुलंत व्यास नदी के प्रवाह को रोककर इस पूरी घाटी को जलमग्न करने के लिए अजगर का रूप धारण करके आते हैं। कहा यह भी जाता है कि जब भोलेनाथ को इस बात की जानकारी हुई, दानव कुलंत का अंत करने के लिए खुद भोलेनाथ इस जगह पर पधारे। भोलेनाथ ने अजगर राक्षस को पीछे मुड़कर देखने को कहा। जैसे ही कुलंत पीछे मुड़कर देखता है, उसकी पूंछ में आग लग गई और दानव जलकर भस्म हो गया। यह मान्यता यह भी है कि जिस पहाड़ पर बिजली महादेव का मंदिर स्थित है वो इसी दानव कुलंत का शरीर है, जो भस्म होने के बाद पहाड़ का रूप धारण कर लेता है। दोस्तों, आगे की मान्यता और दिलचस्प है। जब दानव कुलंत का भोलेनाथ ने खात्मा कर दिया तो उसके बाद महादेव भगवान इंद्र के पास गए। इंद्र से कहा कि हर 12 साल में पहाड़ के रूप में तब्दील दानव कुलंत पर आकाशीय बिजली का प्रहार करें। स्थानीय लोगों का मानना है कि महादेव नहीं चाहते थे कि इस क्षेत्र के वासियों को इस आकाशीय बिजली से कोई नुकसान हो, इसलिए हर 12 साल पर गिरने वाली बिजली को वो अपने ऊपर धारण कर लेते हैं। दोस्तों, आपको ये लगता होगा कि भला ये कैसे संभव है, लेकिन हर 12 साल में होने वाली इस घटना का गवाह खुद बिजली महादेव का मंदिर है।
दोस्तों, भारतीय परंपराएं अद्भुत चमत्कारों की धरोहर है। अभी और भी बहुत सारी ऐसी जानकारियां हैं जिसे सुनकर और देखकर आप चौंक जाएंगे। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। उम्मीद है आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई होगी। तो जल्द ही हमारा चैनल सब्सक्राइब करें जिससे कि आपको ऐसी और रोचक और फायदेमंद जानकारियां मिलती रहें। हैशटैग भारत न्यूज़ चैनल की रिपोर्ट।